गुरु वरिदास महाराज के नाम से जो बहाँ सरोवर है चमारवाला जोहर जो बहुत ही स्रद्धा का आस्था का केंद्र है उसको भी नस्ते कर दिया गया उसके विरोद में देश और दुनिया के कोने कोने से गुरु फुट्तों ने एक स्वर में एक अत्र तोगर के आवाज उताई 21 अगस 2019 इशुदात का प्रमान है जब लाक्तोर अम्मित का वहन से अवाम लीला गराउन तक एक विशाल जन शोलाव दिल्ली की सरकों पर उम्डा 30 अगस्त से लेकर के 5 अगस्त से लेकर के 5 शितंबर तक 7 दिन का यहाँ सांकेतिक धर्ना दिया गया आप सुषी ने बहुत बर्चर करके इसमे सहीव किया अपनी जिम्मेबारी को निभाया आपकी हिस्सेदारी ने मिशन टोला का बात को एक संजीवनी भूटी का काम किया मैं उन तमाम बंधों का जनों ने अपने तनमन धन अनादी का सहीव देकर के इस मिशन को कावियावी की और बढ़ने में सही उग दिया बहुतावावी हूँ उनका और दिल की गहराईयों से उनका धुन्नबाद और आभार जताता हूँ कई दोर में बातें हो चुकी है शरकार ने जहादे किये थे बच्चों को छोड़ने के लिए उनके मुकदमे वापिस लेने के लिए उन्होंने लिखित में एक मार सहरी रिकास मंतराले में ये हमाएं आश्वस्ते किया था कि बच्चे जो है वो अपरादी नहीं है अंदोलनकारी है शरकार उनके खिलाब कोई चार सीट नहीं दाखिल करने जा रही मामला कोट में होने की वज़े से हम उन्हें अपनी इच्छा से नहीं निकाल सकते वो कोट की पर किरिया के तहती निकल पाएंगे हम वादा करते हैं कि वहाँ पर विरोध नहीं करेगा हमारा कोई वकील ये तमाम चीज़ें हमने देखी है और ये जो सरकार ने वादा किया था यहां तक सब ठीक है लेकिन अभी जो मुझे जानकारी मिली क्योंकि यहां जंतर मंतर बनाने से पहले भी एक मीटिंग सरकार के साथ भी थी सुबह और उन्हें आस्वस्ति किया था कि जस्तरे बच्चों को बाहर निकाल ली आ गया है उन्हें जल्दी अपराथ मुक्त भी गोशित कर देया जाएगा ठीक उसी परकार सुप्रीम कोट की जो सिमाए है सरकार चाहती है कि हम उससे बाहर निकले और जो भी कुछ आपके हमारे वीच्वा सहमती बने उस सहमती को आधार बना करके हम आगे बढ़ें हमने अपनी बाते महार रखी पुजने एक स्वार संसुग्दे भागमारी जी ने अपने कौम की बात को वहां रखा कि आध देश और दुनिया में लोग पंतर के अंदर शबसे बड़ी कोई कौम है तो वो चमार जाती है वो भगवान गुरु रविदास महरा जी को मानने वाले बावाशा वम्मीडगर जी को मानने वाले उनके कौम समाच के लोग हैं इसलिए सरकार हमारी आफ्ता को हमारी भावनाओं को हमारी सुरद्धा को देखते हुए फैसला ले जो बारे 1350 वर्ग का जमीन हमें 510 वर्षों से प्राप्त हुए आप अगर इसमा बढ़ा ना सकें तो इसमें से घटाने का भी कुद्शित पुरियास ना करें अगर आप ऐसा करते हैं तो हमारे समाज की भावनाओं के साथ ये खिलवार होगी बीती सत्रे तारीक में जो घटनाए घटी तुई थी उनके बारे में आपको बाली जी ने विस्तार से बताया मारती जी ने विस्तार से बताया उन पर मैं जाना नहीं चाहता अफारा तारीक को मानियों सुप्रीम कोट ने जो हमें एक बार फिर सुनाया अपनी ओर से आदेश हमारे लिए वो एक बहुत अच्छी बात थी क्योंकि जो वकील है उन्होंने अपनी दो दिन तैयारी करके आज अपना जवाब दाखिल किया वो दो सो गच्छे चार सो गच्छ पर आए है मैं यहाँ एक बात कहना चाहूँ है अपने तमाम पत्रकार बंदों से भी देश और दुनिया में गुरु रविदास मिशन के समर्पित सिपाईयों से भी मिशन तुगलक आवायत को अपना साहियों परदान करने वाले गुरु जी के भक्तों से भी और इस जिदेश में विश्व के सबसे बड़े लोकतंतर में सरकार चलाने वाले यहाँ के सासकों से भी और दावा साहब के द्वारा वचे हुए संवीधान के संदक्षक के रूप में जो कानून ववस्ता का निर्वहन कर रहे हैं उन कानून के संदक्षकों से भी मेरा आथ जूड़कर निवेदन है और वो निवेदन ये है कि किसी घर में अगर आग लग जाए भगवान ना करे किसी के घर में आग लगे तो तमाम लोग अपने अपने घरों से बाल्टिया लेकर के बरतन लेकर के उस घर की और दोर पड़ते हैं पानी लेकर ज़स घर को आग लग गई है चाहे वो किसी के द्वारा लगाई हो चाहे वो स्वैम लग गई हो शरकार उसको घर बना करके देती है उसलों को बसाने का काम सरकार की जिम्मेवारी और जबाव देही है लेकिन सरकार की मनसा उन चार लोगों का नाम आ जाने से इसपस्ट हो जाती है जैसे सुर्जीत कुनार, सत्विंदर हीरा जी, आत्मा राम परमार जी और सुरेश्ट राथोर जी ये सरकार की थैली के चट्य बट्य हैं, इन्होंने अपने निहित स्वार्थों के कारण सरकार की गोद में बैठ कर इस कौम के स्वाभी मान को बेचने का काम किया है बारे हजार तीन सो पचास वर्ग गज जमीन जो पांग सो तस वर्षों से गुरु रभी दास जी के अनियाईयों के पास थी जिसका दिकाद अज़ाश्व विभाग में अंकित है, 1948 तक का उसे जमीन को हमसे हमारी को छीन कर, हमारे गुरु रभी दास जी के प्राची नहतियासिक दरवार को तोड़ कर, हमारे संतों की समादियों पर बिल्डोजर चला कर, हमारे गुरु के तालाव को नस्तना बूद करके, बदले में हमें जो जमीन दी जा रही है, आज सिर्फ इ आज उनको शरम आई है कि वाई संतों को लकडी के काथ के किसी केविन में तो नहीं बिठाया जा सकता क्यों सुबह हमने कहा था कि क्या इससे और ज्यादा कोई निम्नी इस्तर का शर्द नहीं था तुमारे पास हमारे गुरू के लिए तुमारे गुरू के लिए तुमारे से लहा है वहाँ पर बीस साथ सु पत्थर तरह से जा रहे हैं जबकि अभी उसका केश भी कोट के आधिन है और हमारे गुरू के लिए आप मानिय सुप्रीम कोट का सहरा ले करके एक बेटा केवन देना चाहते हो इससे ज़्यादा और शर्म की बात क्या हो सकती है तुमारी ज मान सकता है सोचितों के और फीडितों के प्रती वो तुमारे इन शब्दों से उजागर हो जाती है तुम्हें जो कंडीशन रखी है वो कंडीशन नहीं है वो तुमारी दिमाग के खुराफात की सोच है मैंने निवेगन किया था कि हमारा जो लख्ष है वो अपने गुरु के उस प्राची नेतिया शिक्तरों और को वापिस पाना है हमारा जो उद्देश है मिशन तुगला का बाद के हर सिपाई का जो उद्देश है वो हमारा अपने आप में छेतरों में बट जाना नहीं है हमारा अपने आप में असंगतित छेतर में चला जाना नहीं है फूट में चला जाना नहीं है हमने हमेशा उस पर्षन का आदर किया है जिसने मिशन तुकलकाबाद को सफल बनाने के लिए सहयोग किया हमने उनके पाऊं धो धो करके पिये हैं और हम निरंतर उनके पाऊं धो करके पियेंगे जो कौम पर आई हुई इस मुसीबत को तालने में अपना सहयोग परदान कर रहे है चाहे वो आम आदमी से लेकर के कोई खास क्यों ना हो हमारे पत्रकार बंदूओं से लेकर के हमारे सम्मानित वकील गड़ क्यों ना हो हमारे राजनेतिक लोगों से लेकर के हमारे सामाजिक और धार्मिक संस्थाओं के सम्मानित पददकारी गन और शेवादार क्यों ना हो वो किसी भी धरम और मजब से क्यों ना हो किसी जाती और पाती से क्यों ना हो वो किसी भी छेतर और भाशा से क्यों ना हो हम उन सब के चरम धुकर के पियेंगे उनके चरणों की दूल अपने माथी पर लगाएंगे एक ही नजरिया से किसी व्यक्ति विश्यस को देखना मैं समस्ता हूँ कि कहीं न कहीं हमारी बारी भूल हो सकती है आखिर हम भी इंसान हैं हमारे भी सहयम और धरिय की एक शीमा है हमने अपने समाच की चोखी दारी को निभाने के लिए तीन महीने से रात दिन अपना सर्वस्व में चावर करके इसी दिल्ली की सर्गों पर हम के वलाद के संदेशों को घरगर तक पहुचाने का काम कर रहे हैं हम संतुखलकावाद की सफलता के लिए लड़ाई लड़ रहे हैं हम अपनी चोधरा हट के लिए दिल्ली नहीं आते ना हमारा ऐसा कोई लक्स है कि हमें चोधरी गोसित किया जाए लेकिन आपके चर्णों में हम ये विंती करना चाहेंगे कि आपकी चोधरा हट को सुरक्षित रखने के लिए चोकीदार की जरूरत है आप हमें उतना जगेतों ने हमने आप ही ही की आवाज को आगे बढ़ाने का काम किया है हम सोशल मीडिया पर आने वाली ख़बरों का ना हम उन्हें स्विकार करते हैं ना हम उसको किसी भी तरह से क्योंकि लोग जो जिसके मन में आता है आजाद है वो कुछ भी बात कह सकता है पुझने एक सुआज संत गुर्दीब गिरीजी माहराजी ने जो सुजाब हमें दिया कि रावर में लंका का युद्धारने के बाद नाभी में जब उनको तीर लगा वो धरासाई हो गए और राम जब उनके पास पहुँचे तो उन्होंने कहा था कि राम तुमारे पराकरम से मैं नहीं हरा मैं हरा हूँ अपनी भूल के कारण क्योंकि मैंने अपने भाई को लात मारी मेरा भाई अगर तुमारे पास न गया होता तो तुमारी कोई तागत नहीं थी जो तुम मुझे हरा देते साथियों आपको ध्यान होगा मैंने इसी जंतर मंतर पर भगवान गुरु रविधास्थी और भावा शाव अमेडगर जी के पावन चरनों में बैठ करके एक बजन आपको सुनाया था वो बजन सुनाने का कोई मेरा काम मनोरंजन नहीं था वो मेरा काम था सिर्फ अपनी कौम को आगा करने का भारत के सोसित वीरों मेरा कहन मान लो प्यारे तुम समठ ही दोकर रहना हों दूर दरिदर सारे मतमान घटापने का पमान बुरी भी मारी दिलात मार भाई को ना मन में बात विचारी हुआ विमख भी भी सरपल में भाया युद्ध बहन कर भारी एक रोज राम के आगे रावर की से ना हारी लंकेश्वर की मती मारी कुल डूबा भी न विचारे तुम समठ ही तो कर रहना हों दूर दरिदर सारे मैंने तिहास एग और दूसरा एक्जाम्पल लेने का प्रियास किया एक रोज कुमत की होनी दुरियोधन के मन चाई किया चीर हरन दुरोपदी का हुए भिमुक भाई से भाई कुरू छेत्र हुआ महाभारत जहां खून की नदी भाई कुल नश्ट हुआ कोरव का है दगा सगा ना भाई हस्तनापुर की बड़ी हाई न समली सहज समारे तुम सन्थित होकर रहना हों दूर तरे दर्शारे आपने देखा होगा तेली विजन के माध्यम से दोदभी के चीर हरन करने का दुरियोधन और दुसासन का जो लक्ष था वो अपने पांठ पांडब भाईयों को नीचा दिखाना था सभा में बिभी सर के चाती में ठोकर मारने का जो रामवर्ण का कारिय था वो केबल अपने भाई की बात को अंसुना कर उसकी उसको नीचा दिखाना था अपना प्रभुत्वी स्थाफित करना था लेकिन दोनों का हस्र क्या हुआ कोई ताकज़ार नहीं है जो कुछ हूं वो मैं हूं century और यह बात दुरियो धन्वी कहता था कि कोई मेरा सानी नहीं है जो कुछ हूं मैं हूं लेकिन वसका आनwow sow конquet निकला वो मारा भीर बलसाली तुम्हावा आगे मत मरना लुत चला चमन बिनमाली मैंने तो आप लोगों से इसी धर्ती पर संकल्प लिवाया था कि जो भूल इतिहास में हम पीछे कर चुके हैं वो आगे ना करें साथियों शब्द के अंतिम लाईने हैं और मैंने शब्द को जोड़नी की कोशिस किया है कि जब भारतिय सम्मीदान के निर्माता अपने जीवन के अंतिम श्वास ले रहे थे मौत और जीवन के बीच जूज रहे थे उस समय देश के तमाम प्रभुत लोग उनके चर्णों में आकर के बैठते हैं और उनों बाबा साथ के चर्णों में एक स्वर होकर प्राफ न की कि आपने इस देश और दुनिया के लिए जो दिया साध आप से पहले वो किसी भगवान ने नहीं दिया किसी देवता ने नहीं दिया लेकिन ये पूरी कौम और पूरा राष्ट आपकी दात के लिए शमर्पित है आप चलते समय हमें आसीद बाद दें तो बाबा साथ की आँखों से जर-जर मोटे-मोटे आसु बहने लगे और हुमोंने अपने आपको समालते हुए कहा मुसीबत जीली तब बड़ा कार्वा आगे इस देश कौम के कारण मैंने सारे ही सुखत्यागे देदी आजादी तुमको भारत संवीधान बनाके अब वीर शिन हितकारी खुस रहना भी मुझाके चर्णा मैं फीस जटाके मिले मन छितवर प्यारे तुम संथ ही तो होकर रहना हों दूर दरिदर सारे यह जो कवायद कि दस अगस्त से ले करके और आज इसी 21 अक्टूबर 2019 तक की की जा रही है कौम को इखता करने की यह केवल संथन के लिए आपसी मजबूती के लिए सरकार के द्वारा जुल्म जो किया गया है इन दलितों पर उस जुल्म का जबाव देने के लिए यह कमान धरना प्रदर्शन भूजा आधी आधी कारिये यह कौम के द्वारा किये जा रहे हैं लेकिन मैं बेंती करना चाहूंगा अगर किसी के घर में आग लगी है और कोई चिडिया चोच भरके उसमें पानी डाल रही है और चार आदमी ताली बजा करकि अगर मजाक उसकी उनाएं कि तेरी एक चोच पानी से क्या होगा क्या यह आग बुझ जाएगी तो उस चिडिया ने कहा था कि आग बुझे ना बुझे लेकिन बुझेने बाले बीरों में मेरा नामन की तो जाएगा हमें जो भी कुछ मिला पंजाब की धर्ती से मिला है यह हम मुक्तकंत से कहना चाहते हैं कि भगवान गुरु रविदाज जी का जो यह मिशन जिंदा हुआ वो पंजाब की धर्ती से जिंदा हुआ है लेकिन इस देश के तमाम राजियों ने पंजाब के आगे अपनी पलक जुकाने में अपना माथा तेकने में कहीं कोई कसर बाकी नहीं चोड़ी है हम यह कहना चाहेंगे कि अगर आप चोद्रे हैं तो हमें चोकीदार की जरूरिस्थान परदान करें अगर आपकी नुजरों में हमारी की मच्चोगी दार के बराबर भी नहीं है तो हम आपसे निवेदन करना चाहते हैं आपसे बेंटी करना चाहते हैं कि आपका हर आदे सामने यह पालन किया है और हम बचन देते हैं क्योंकि हम उस गुरू की संदाने जिसने हमें संदेश दिया था यह तन बिसकी बेल है गुरू अमरत की खान सेस दिये जो गुरू मिले तो भी सस्ता जान अगर हमारे बलकों पर भी आपको भरुशा नहीं है तो हम अपनी गर्दन आपके चन्नों में रख देंगे लेकिन मिशल को दिखरने नहीं देंगे सरकार को कामियाब नहीं होने देंगे हम पुझने एक सो आक्शन ते गुर्दीब गिरी महराजी के चन्नों में बेंती करते हैं कि आगे आप होंगे, हम पीछे होंगे जो आपका आदेस होगा, वो आदेस हमें मानने होगा हमारे लिए आप से अच्छी कोई चीज नहीं हो सकती तो कि कौन को एकता के सुत्र में बांदने वाला महान होता है हम लोगोंने अपनी तरफ से पूरा ये पिरियास किया है हमारे जो भी संता हैं हमने पास दिन उनके चरन धोकर के यहाँ पर पिये हमने कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी अपनी उर से लेकिन हमारा आप से निवेदन है कि सरकार अपनी चाल में कामियाब होने का पिरियास कर रही है सुखदेब बागमारे जी को मैंने एक रात के लिए पूरा भेजा उनके हाथ जोड़े पाओं पगड़े तुम चले जाओ तुमारे पत्नी जीवन और मुर्थ के भी जूज रही है पूछो टोend गों के अंदर अपने आपको इस्थाबित करने की कौशिस कर रहे हैं उनसे पूछो उन्होंने क्या त्यागा है यहाँपर उनसे पूछो उन्होंने क्या खुरवानियें दिये यहाँपर लटक रही थी इनकी पत्ने मैंने उनको कहा कि तुम्हें एक रात के लिए चले जाओ हमारे दिल पर हाथ रख करके देखें कि इसमें संत्गलकावाद को काम्याब बनाने के लिए इन बहनों और भाईयों को इसे अतियास से किस तलबर एक अता करने के लिए हमने क्या कमी छोड़ी है अगर हमारी और से कोई गलतिया कोई भूल हुई है तो आम हाद जोड़ करके आप सभी संत मादर्शों और समाज के चलने में माफी चाहते हैं हमारा लक्ष आपके आदिर सोटा पालन करना देश और दुनिया में बैठी गुर रविदास मिशन के सपाईयों के हुकम का पालन करना है हमारा लक्ष अपने आपको इस्थापित करना नहीं है जैगुर देव, धनगुर देव, जैभी, जैवारत, जैगुरु रविदास जी